फ्रेंड्स, अगर आप भी स्टोरीज़ की मदद से अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हो तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की अपनी इस बेहतरीन स्टोरी को। यहाँ पर बताया जा रहा है कि आज टॉम बहुत घबराया हुआ और डरा हुआ है क्योंकि आज उसका इंटरव्यू है। तो यहाँ पर टॉम है, उसके बारे में बताया जा रहा है कि today Tom is very nervous and scared because he has an interview. Today Tom is very nervous and scared because he has an interview. आज टॉम बहुत घबराया हुआ और डरा हुआ है क्योंकि आज उसका इंटरव्यू है। वो पिछले साल नौकरी की तलाश में अपने गांव से शहर आया था। तो अब टॉम के बारे में थोड़ा बताया जा रहा है कि पिछले साल आया था वो गांव से शहर में नौकरी की तलाश में। तो बताया जा रहा है कि he moved from his village to the city. तो यहाँ पर मूव का यूज़ लेके आया क्योंकि वो रहने के लिए आया है, है ना। तो ही मूव टू, तो यहाँ मूव टू का यूज़ करेंगे हम। He moved from his village to the city last year in search of a job. वो पिछले साल नौकरी की तलाश में अपने गांव से शहर आया था। हालांकि एक साल हो गया, टॉम को अभी तक कोई नौकरी नहीं मिली। Although it has been a year, जब भी हम कहते हैं एक साल हो गए, दस साल हो गए, तो ऐसे ही बोलेंगे it has been a year, it has been ten year, यानी दस साल हो गए हैं। तो इसलिए बताया जा रहा है कि हालांकि एक साल हो गया है, टॉम को अभी तक नौकरी नहीं मिली। Although it has been a year, Tom hasn't found a job yet. उसने कई कंपनियों में इंटरव्यू दिए लेकिन उसे नौकरी नहीं मिली। इंग्लिश में बोलेंगे he has given many interviews at various companies but he hasn't secured a job. लेकिन उस वो जॉब को सिक्योर नहीं कर पाया, उसे जॉब नहीं मिल पाई। He has given many interviews at various companies, उसने बहुत सी कंपनी में इंटरव्यू दिए है but he hasn't secured a job, लेकिन उसे जॉब नहीं मिली। टॉम एक ऐसा लड़का है जो बचपन से ही शांत स्वभाव का है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी आपस में बातचीत कर रहे हैं, एक तरफ बैठा है। कुछ इस तरीके के लड़के होते हैं जो चुप रहना पसंद करते हैं, शांत स्वभाव के होते हैं। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि Tom is a boy who has been quiet since childhood. Who has been quiet यानी जो शांत है, सिंस चाइल्डहुड बचपन से ही। Tom is a boy who has been quiet since childhood. Tom एक ऐसा लड़का है जो बचपन से ही शांत स्वभाव का है। वो दूसरों से ज़्यादा बात नहीं करता। He doesn't talk much with others. He doesn't talk much with others यानी वो दूसरों से ज़्यादा बात नहीं करता। He doesn't talk much with others. यही कारण है कि उसकी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी नहीं है, हमेशा एकला रहता है। तो यही वजह है कि जब वो किसी से बात नहीं करता तो उसकी कम्युनिकेशन स्किल भी अच्छी नहीं है। तो बताया जा रहा है कि which is why his communication skills are not good. Which is why his communication skills are not good. यही कारण है कि उसकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी नहीं है और उसमें आत्मविश्वास की कमी है, यानी उसमें कॉन्फिडेंस की कमी है। एंड ही लैक्स कॉन्फिडेंस, उसमें आत्मविश्वास की कमी है। इंग्लिश में बोलेंगे एंड ही लैक्स कॉन्फिडेंस, उसमें कॉन्फिडेंस की कमी है। जब भी उसे किसी अजनबियों से बात करनी होती है तो वो बहुत घबरा जाता है। जैसे कि यहाँ तीन लड़कियाँ से कुछ एड्रेस वेड्रेस पूछ रही हैं तो बहुत ज़्यादा घबरा गया। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि whenever he has to talk a stranger he gets very nervous. Whenever he has to talk to a stranger, यानी जब भी उसे अजनबी से बात करनी होती है, he gets very nervous, तो बहुत ज़्यादा घबरा जाता है। Whenever he has to talk to a stranger he gets very nervous. इसी वजह से लोग टॉम के आसपास नहीं रहना चाहते या उससे दोस्ती नहीं करना चाहते। Because of this people don't want to be around Tom, यानी टॉम के आसपास लोग नहीं रहना चाहते। ऐसे लोगों को लोग ज़्यादातर ऐसा होता है जो चुप रहने वाले होते हैं वे अकेले रहते हैं। ये कारण होता है कि उन जब भी ज़्यादा किसी से बातचीत करते नहीं तो कोई उनके आसपास भी रहना नहीं चाहता। जैसे कि because of this people don't want to be around Tom, इसी वजह से लोग टॉम के अराउंड नहीं रहना पसंद करते, आसपास नहीं रहना पसंद करते और बी फ्रेंड हिम, और उसके दोस्त नहीं बनना चाहते। That's why Tom doesn't have any friends in this city, इसी वजह से टॉम का शहर में कोई दोस्त नहीं है। And has to live his life alone, और उसे अपनी ज़िंदगी अकेले बितानी पड़ती है। इस वक्त वो लाइब्रेरी में पार्ट टाइम काम कर रहा है, यानी फ़िलहाल उसके पास कोई नौकरी नहीं है तो अपना खर्चा कैसे चलाता है कि वो पार्ट टाइम काम कर लेता है एक लाइब्रेरी में। तो बताया जा रहा है कि ही इज़ करंटली, करंटली का मतलब है इसी वक्त फ़िलहाल, he is currently working part time at a library, इस वक्त वो लाइब्रेरी में पार्ट टाइम काम कर रहा है। He is currently working part time at a library. Library में पार्ट टाइम से इतनी कमाई हो जाती है कि उसका खर्चा चल जाता है। His part time work at the library earns him enough to cover his expenses. तो कवर का मतलब यहाँ हुआ है यानी कि खर्चा उठाने से, तो हम वर्ड का यूज़ करते हैं कवर का, यानी कवर हिज एक्सपेंसेस, वो अपने खर्चे को कवर कर लेता है, यानी अपना खर्चा उठा लेता है। His part time work at the library earns him enough, यानी उसका जो पार्ट टाइम काम है लाइब्रेरी में उससे वो इतना तो कमा लेता है कि टू कवर हिज एक्सपेंसेस के उसका खर्चा चल जाता है। वो अपने खाली समय में फुल टाइम नौकरी की तलाश में रहता है। But he continues to look for a full time job in his spare time, यानी उसका स्पेयर टाइम होता है, खाली समय होता है, उसमें वो कंटिन्यू रखता है अपनी फुल टाइम नौकरी की तलाश। आज सुबह उसे एक कंपनी से इंटरव्यू के लिए कॉल आई थी। This morning he received a call from a company for an interview. This morning he received a call from a company for an interview, यानी आज सुबह उसे कंपनी की तरफ से इंटरव्यू के लिए कॉल आई थी। अब वो इंटरव्यू के लिए जा रहा था। Now he was going for the interview, now he was going for the interview, अब वो इंटरव्यू के लिए जा रहा था, लेकिन वो बहुत चिंतित है, यानी इंटरव्यू के लिए जा रहा है, काफ़ी चिंतित है। But he is very anxious, काफ़ी एंशियस है, काफ़ी चिंतित है, but he is very anxious. हालांकि उसने इस इंटरव्यू के लिए अच्छी तैयारी की थी और उसे हर हाल में नौकरी चाहिए थी। Although he had prepared well for this interview, although he had prepared well for this interview, हालांकि उसने इस इंटरव्यू के लिए अच्छी तैयारी की थी, and desperately wanted this job, और वो डेस्परेटली इस जॉब को चाहता था, यानी हर हाल में इस जॉब को चाहता था।
वो कॉन्फिडेंट दिखने की बहुत कोशिश कर रहा था। He was trying hard to appear confident. He was trying hard to appear confident, यानी वो कॉन्फिडेंट दिखने की पूरी कोशिश कर रहा था। लेकिन जैसे ही वो इंटरव्यू के लिए पहुंचा तो वो फिर से घबरा गया और इंटरव्यू के दौरान हकलाने लगा। But as soon as he reached the interview he became nervous again and started stammering during the interview. But as soon as he reached the interview, लेकिन जैसे वो इंटरव्यू पहुंचा, ही बिकेम नर्वस, वो नर्वस हो गया अगेन फिर से, and started stammering during the interview, और इंटरव्यू के दौरान स्टैमरिंग करने लगा, यानी हकलाने लगा। यही कारण है कि इस बार भी उसे काम नहीं मिला। Which is why he didn't get the job this time either. Which is why he didn't get the job this time either. यही कारण है कि उसे इस बार भी काम नहीं मिला। इंटरव्यूअर ने उसे बताया कि उसे अपनी कम्युनिकेशन स्किल पर काम करने की ज़रूरत है, यानी जिसने उसका इंटरव्यू लिया इंटरव्यूअर, उसने उसे बताया कि तुम्हें ज़रूरत है अपनी कम्युनिकेशन स्किल पर काम करने की। जैसे कि यहाँ पर ये कह रही है कि improve your communication skills. The interviewer told him that he needed to work on his communication skills. The interviewer told him that he needed to work on his communication skills. यानी इंटरव्यूअर ने उसे बताया कि उसे अपनी कम्युनिकेशन स्किल पर काम करने की ज़रूरत है। टॉम दुखी था, लेकिन अब वो खुद को बदलना चाहता था। Tom was sad but now he wants to change himself. Tom was sad but now he wants to change himself. Tom दुखी था लेकिन अब वो खुद को बदलना चाहता था। डिटरमाइंड होकर उसने अपनी कम्युनिकेशन स्किल पर काम करने का फैसला किया। डिटरमाइंड टू इम्प्रूव, यानी डिटरमाइंड कब होते हैं, यानी जब हम एकदम फैसला कर लेते हैं कि अब ये करना ही है, चाहे वो मुश्किल क्यों ना हो, अब वो करना ही है, यानी सिचुएशन हम डिटरमाइंड हो जाते हैं किसी चीज़ को लेकर। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि अब वो डिटरमाइंड हो चुका था, यानी अब उसे करना ही था, अब उसे खुद को इम्प्रूव करना था, अपनी कम्युनिकेशन स्किल इम्प्रूव करनी थी, अपना कॉन्फिडेंस बढ़ाना था, यानी उसने बिल्कुल ये फैसला कर लिया था, तय कर लिया था। तो इस सिचुएशन हम डिटरमाइंड का यूज़ करेंगे। डिटरमाइंड टू इम्प्रूव, यानी इम्प्रूव करने को लेकर वो डिटरमाइंड हो गया था। And he decided to work on his communication skills, और उसने डिसाइड किया कि वो अपनी कम्युनिकेशन स्किल पर काम करेगा। उसने एक पब्लिक स्पीकिंग क्लब को ज्वाइन किया। He joined a public speaking club. He joined a public speaking club, यानी उसने एक पब्लिक स्पीकिंग का जो क्लब था उसे ज्वाइन किया। And started attending workshops to boost his confidence, और ऐसी वर्कशॉप को उसने अटेंड किया जहाँ पर कॉन्फिडेंस कैसे बूस्ट करते हैं ये सीखा जाता है। तो and started attending workshops to boost his confidence. हर रोज़ वो मिरर के सामने बोलने की प्रैक्टिस करता था, यानी शीशे के सामने खड़ा हो जाता था रोज़ और बोलने की प्रैक्टिस करता था। Every day he practised speaking in front of a mirror. Every day he practised speaking in front of a mirror. हर रोज़ वो मिरर के सामने बोलने की प्रैक्टिस करता था। धीरे धीरे वे लोगों से बात करने में अधिक सहज हो गया। यानी धीरे धीरे क्या हुआ कि अब वो लोगों से कंफर्टेबली बात करने लगा। जैसे कि slowly he became more comfortable talking to people. Slowly he became more comfortable talking to people. जैसे कि यहाँ पर ही पहले शर्माता था, अब खुल के बात कर रहा है। तो slowly he became more comfortable talking to people. धीरे धीरे वो लोगों से बात करने में अधिक सहज हो गया, यानी कंफर्टेबल फील करने लगा। उसका आत्मविश्वास बढ़ा और स्पष्ट रूप से बात करने की क्षमता भी बढ़ी, यानी हिज कॉन्फिडेंस ग्रू, यानी जो उसका कॉन्फिडेंस था वो ग्रो हुआ और भी बढ़ा। हिज कॉन्फिडेंस ग्रू, तो इसकी यहाँ सेकंड फॉर्म का यूज़ करेंगे हम, हिज कॉन्फिडेंस ग्रू यानी उसका कॉन्फिडेंस बढ़ा। And so did his ability to communicate clearly, और साथ ही उसकी वो एबिलिटी जिससे वो कम्युनिकेट कर पाए क्लियरली, दोनों उसकी एबिलिटी बढ़ी, क्षमता बढ़ी। His confidence grew and so did his ability to communicate clearly. कुछ महीने बाद टॉम ने दूसरी नौकरी के लिए अप्लाई किया। इस बार उसे कुछ अलग महसूस हो रहा था। देखो इसकी खुशी अलग ही दिख रही है यहाँ पर। अ फ्यू मंथ्स लेटर, यानी कुछ महीने बाद, Tom applied for another job. उसने दूसरी जॉब के लिए अप्लाई किया। This time he felt different. इस वक्त उसे अलग महसूस हो रहा था। जब वो इंटरव्यू के लिए गया तो उन्होंने आत्मविश्वास से बात की और शांति से सभी सवालों का जवाब दिया। जब वो इंटरव्यू के लिए गया तो उसने कॉन्फिडेंस के साथ बात की और सभी क्वेश्चनों का जो इंटरव्यूअर उससे पूछ रहे थे उसका शांति के साथ जवाब दिया। When he went for the interview, जब वो इंटरव्यू के लिए गया, ही स्पोक कॉन्फिडेंटली, वो कॉन्फिडेंटली बोला and answered all the questions calmly, और सभी क्वेश्चंस का कामली जवाब दिया, यानी शांति से जवाब दिया। When he went for the interview, जब वो इंटरव्यू के लिए गया, ही स्पोक कॉन्फिडेंटली, वो आत्मविश्वास के साथ बोला, कॉन्फिडेंस के साथ बोला, and answered all the questions calmly, और सभी क्वेश्चंस का कामली जवाब दिया। इंटरव्यूअर ने उसकी प्रोग्रेस से इम्प्रेस होकर उसे नौकरी ऑफर कर दी। The interviewer was impressed with his progress, जो इंटरव्यूअर था वो उसकी प्रोग्रेस देखकर शॉक हो गया, यानी इम्प्रेस हो गया, and offered him the job, और उसे जॉब ऑफर कर दी। टॉम वॉज ओवरजॉयड, टॉम बहुत ज़्यादा खुश था। एक तो खुश होना, ओवरजॉयड यानी बहुत ज़्यादा खुश होना। टॉम वॉज ओवरजॉयड यानी टॉम बहुत ज़्यादा खुश था। He had finally achieved his goal, उसने आखिरकार अपने जो लक्ष्य था उसे अचीव कर लिया। With hard work and determination, hard work और डिटर्मिनेशन के साथ। ही हैड ट्रांसफॉर्म्ड हिमसेल्फ, उसने खुद को ट्रांसफॉर्म किया यानी बदला। अब टॉम के पास न केवल नौकरी थी बल्कि नए दोस्त और एक उज्जवल भविष्य था। Now Tom not only had a job but also new friends and a brighter future ahead. तो यहाँ पर हमने यूज़ किया है नॉट ओनली बट ऑल्सो का। तो यहाँ पर हम बोलेंगे now Tom not only had a job but also new friends and a brighter future. अब टॉम के पास न केवल नौकरी थी बल्कि नए दोस्त और एक उज्जवल भविष्य भी था। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना। And thank you so much for watching this video friends.